तो आज का जो टॉपिक है वो है फाइब फूड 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 कॉम्बिनेशन डाट किट्सूड अवाइड तो आज मैं आपको पांच ऐसे फूड के फूड कॉम्बिनेशन का नाम बताऊंगी जिसे आपको अपने बेबी या किड्स को बिल्कुल नहीं पांच देना चाहिए एक साथ तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को और अगर आप मेरे चैनल पर नहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें क्योंकि मैं यहां आपको बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आते रहती हूं चाइल्ड के हिल्थ र करती हूं और बताती हूं कि कौन सा ऐसा पहला food combination है जिसे हमें अपने बेबी को नहीं देना चाहिए तो सबसे पहला मैं रीजन बता देती हूं इससे बहुत सारे problem हो सकती है जैसे हो गया allergy cold and cough, nausea, vomiting हो गया, acidity हो गया तो यह सारे problem आ सकती है अगर आप यह food combination अपने बेबी को देते हैं तो चलिए start करते हैं first number पे जो food combination आता है वो है बनाना और milk यह एक बहुत ही ज़्यादा combined करके खाने वाला food है हम अक्सर अपने बच्चों को या खुद भी बनाना से क्या फिर बनाना का जो प्यूरी होता है वो अपने बच्चे को देना पसंद करते हैं लेगिन हां यह food combination हमें नहीं देना चाहिए क्योंकि इसके वज़े से जो problem होगी मैं आज वह भी आपको बत और फेवरिट फूट कॉंबिनेशन में आता है यह तो और जो बनाना और मिल का फूट कॉंबिनेशन है वो इस ट्रिक्टली नॉट अलावड इन अर्युवेदा तो अगर आप अपने बेबी को देते हैं तो आप इससे जो problem हो सकती है वो है कि आपके बॉडी में toxic का production हो सक अगर आपने बनाना का स्मूधी अपने चाइल्ड को दिया है तो वह बहुत स्लीपी स्लीपी फील कर रहा है तो अगर आप अपने बेबी को बनाना और मिल्क कॉम्बिनेशन देते हैं तो उसे पहले एक बार सोच लें इसके साथ-साथ ये बॉडी में म्यूकस जो होता है कफ म्यूकस बनता है उसके प्रोडक्शन के लिए भी रिस्पॉंसिबल है तो बनाना और मिल्क कॉम्बिनेशन आप अपने चाइल्ड को दूसरा जो फूट कॉम्बिनेशन है वह फूट एंड योगर्ट्स अहां आप फूट्स और योगर्ट्स को भी एक साथ अपने बेबी क करता है क्यूंकि दूनों ही जादा ठंडा होता है तो आप फूट और योगर्ट को एक साथ ना दे साथ यह कि बाड़ी में अलर्जिक भी पैदा करता है और अलर्जी के साथ-साथ अगर आपके बाड़ी में ज्यादा कोफ और सब्सक्तरिक परब्ल्स है तो माईट भी वह अपने बेबी को योगर्ट और फूटस एक साह देते हैं तो भूल गभी यह कॉम्बिनेसन अपने बेबी को नाखिए तो थर्ड जो food combination आता है वो है white bread and jam, तो white bread and jam को एक साथ खाने से suddenly sugar level high हो जाता है, और sugar level जब भी high होता है तो आपका बचे extremely tired feel करेगा, sleepy sleepy feel करेगा, तो आप भूल कर भी breakfast में या टिफिन बॉक्स में अपने बच्चे को bread and jam देने से बचे हैं, फूर्थ नम्मर पे जो food combination आता है, वो है meat and starch, meat में आप chicken हो गया, lamb हो गया, turkey हो गया, या फिर red meat हो गया, starch में आप potato ले लो, pasta ले लो, ये जो food combination है, ये एक साथ कभी भी नहीं देना चाहिए अपने baby को, इससे आपके body में बहुत ज़्यादा acid का production होता है, उसके साथ-साथ body toxic का भी production करती है, तो जो meat and starch का food combination है, वो भी देने से बचे आप अपने baby को, उसके बाद जो food combination आता है, फिफ्ट नम्मर पे वो आता है, tomatoes and cheese, ये तो बहुत important food combination है, बच्चों का favorite है, sandwich में हम हमेशा cheese और tomatoes को एक साथ देते हैं अपने baby को, तो ये भी आपके body में acidity का form करता है क्योंकि tomatoes बहुत जादा acidic fruits है, vegetable कह लीजे या fruits कह लीजे उसे, तो आप भूल के भी ये 5 combination जो है, tomatoes and cheese, bread and jam, banana and milk, योगर्ट और fruits, ये जो 5 combination है, ये भूल के भी आप अपने बच्चे को ना दे, तो I hope आपको ये information बहुत ही जादा useful हो आपके लिए और आपके baby के लिए, तो आज के वीडियो के लिए इतना ही, मैं next video में मिलती हूँ, आपसे कुछ और information के साथ, तो आप मेरे चैनल को subscribe कर दे, मेरे वीडियो को like करे, comment करे मुझे और अपने friend और family के साथ share करे, ताकि आपको और आपके baby को, साथ साथ आपके family को कोई भी problem ना हूँ, तो आज के लिए नहीं, बाफ फो ना हूँ